दोस्तों कन्या कुमारी से डिबरुगड के इस लंबे सफर में आप सभी लोग का स्वागत है आज आप इस जैनी के लास्ट पार्ट को देखेंगे वैसे मैं आप लोगों बता दूँ कन्या कुमारी जो की भारत का आखरी हिसा है वहाँ से हम लोग ने स्यात्र को शुरू किया था और कई राज्यों को बार करते हुए बहुत सारी खुपसूरत चीजों को देखते हुए हम लोग दिबरुकड तक के अपने सफर को तैय करने व मिली थी और हाँ ऐसी ही उमीदों को लेकर के आज हम लोग गेटवे ओफ नॉर्थीस से एंटर कर चुके हैं और हम लोग आज नॉर्थीस इस वीडियो में एक्स्ट्रोर करेंगे उमीद करता हुए जर्णी भी आपको पसंद आएगी छले इस वीडियो को शुरू करते हैं एनली डे फूर आज हमारी जर्णी जो एंड होने वाली है तीन नाइट हम लोग ने इस टेन में बिताया है और इसी के साथ गुड़ मॉर्निंग फ्रॉम न्यू बोगाई को दोस्तों और यहां हम लोग 6.50 पहुँचे हैं दो घंटे के डिले के साथ बोगाई को बहुत थ दोस्तों यह है तो दोस्तों यह है तुनिया रिवर चोकी न्यू बोंगाई गाउन रेलवे स्टेशन के नीचे ही बहती है जोचे नदी के ऊपर एक रेलवे स्टेशन वना हुआ यह है तो अनों की बात लेकिन कई लोगों को इस चीज़ के बारे में जानकारी नहीं है जादा देर अपनी ट्रेन यहां भी नहीं रुकिया और वैसे में आपनों को बता दूए यहां आते आते हैं हम लोगों नहीं हो रहे कि 3,500 किलोमेटर्स की जो दूरी है ना उसे तै कर लिया है अब ही हमारी जर्नी बहुत बाकिया भी दो जिप्रुगड़ तक का सफ़र बाकिया लेकिन बेस्ट बात यह है कि फील नहीं हो रहे कि 3,500 किलोमेटर्स लोगों ने फूरे के यहां जर्नी में और तीन नाइट इस्टेंड में पिताचके हैं अब चाहिए निम्बू बड़ा बढ़ी है आपका बड़ा साय निम्बू बड़ा अच्छा है आपका इधर ऐसे आथा है कि देखने में काफी बड़ा है हमारे तो गोल आता है यह लोकल निम्बू है नॉर्थ यस्ट मारे को बस्ट चीज मुझे लगती है यहां की लाज अचली इंडियन रेल्वेज में जो चाह मिलती है न उसमें दूद तो वैसे भी नहीं होता है दूद वरी चाहे लाल चाही दिया करो सेहत के कुछ काम है मेरे साब से तो इंडियन रेल्वेज की ग्रोथ में उस दिन मानूँगा दिन लोकों को 10 रुपे की चीज भी इंडियन रेल्वेज में होगा न मैं मान लूँगा उस दिन इंडियन रेल्वेज ने अपनी ग्रोथ को इचीफ कर दिये यहां अमारी ट्रेन अभी पार करी एक रेलकम रोड ब्रिज को जिसमें उपर की ओर सड़क के साधन है और नीचे रेल्वेज लाइन यानि एक ही ब्रिज में दोनों चीजें इसलिए से रेलकम रोड प्रिज कहा जाता है जो कि महाविशाल का ब्रह्मपुत्र नदी में बन होती सुहाना है इसे कहा जाता है नारायन सेतु ब्रिज जो की गोंगाई गाउं को जोगी होपा से जोडता है और यह हम लोग अभी ग्वाल पारा डिस्ट्रिक के अंदर है इसलिए आप देख सकते हो कि कितने बढ़िया नजार है और 15 अप्रिल 1998 को अटल बिहारी बाचप लोग दो घंटे के डीले के साथ पहुंचे गवाल पारा टाउन जहां पर हमारी ट्रेन का मातर दो मिनिट का हॉल था और यहां से भी कई सारी सवारियां इस ट्रेन में चड़ी और कई लोगों ने से डिपोर्ट भी किया है इस सफर के दौरान बहुत सारे लोग हमसे बिले और बहुत सारे लोग बिछले वी और कई लोगे साथ अच्छे अच्छे रिष्टों को बनाते हैं हम लोग इस सफर में आगे क्योर पढ़ रहे थे और इंतजार था उस पल का जो एक इस यात्रा में केवल एक ही बार होता है वो है डिबुगर से कन्या कुमारी की और जाने वाली विवेक एकस्परिस के साथ प्रॉसी है तो कि आपके वल एक ही बार इस जर्नी में आप जब दा सकते हैं इसी के साथ हम लोग अब पहुँच चुके थे कामक्या रेल्वे स्टेशन और यहां के कमक्या माता का मंदिर है कभी अगर आप लोग ने दर्शन की है तो अगरन सक्षन में लिखेगा जरूर लेकिन मैं आप लोग से सीधा मिलता हूँ अभी गौहार्टी रेल्वे स्टे में जहां पर हमने खाना ओडर किया था जो कि हमारा इंतुदार करना है तो हम भी देखते हैं चलिए क्या आने वाला है अगर हमारी ट्रेन में डीजल लोकोमोडिवस इस ट्रेन की शोबा को बढ़ाते होगे यहां हमारी ट्रेन जाकर गौहार्टी पहुंची और यहां पर हावडा से गौहार्टी बीच में चलने वाली सराइगाट एक्स्प्रेस भी पहुंच चुकी है यहां पर हमारा राइवल टाइम था 8.50 का और यहां आते आते अच्छा कासा डेलर होग च्छा है यहां हमारे ट्रेन पहुंची है तेन थर्टी नाइप पर अल्मोस्ट बन आर फिप्टी मिनट्स का डेले और वल्कम टू दा गेटवे ओफ नॉर्थ एस्ट यानी गौहार्टी रेलवेस दिश्टी यहीं से मेर नॉर्थ इस्ट यहां वह वह शुरू होता है यहां यहां पर अपना आयार सिटी सी का जो खाना है वह भी गौहाटी पहुंचते ही आज का राजधानी तो दिश्पूर है पर गौहाटी एक बहुत ही इंपॉर्टेंट और बड़ा शायव है जो कि ब्रह्मपुत्र नदी के किनारे बसा हुआ अगर आप लोग को नौर्ट इसमें बड़ी बड़ी जगहों में जाना है ना तो आपको यहां गौहाटी तक फ्लाइट्स मिल जाएंगी पहुंचते पहुंचते हम लोग उने लगभग छे से साथ राजजतों पार करी लिए जिसमें हमने शुरुआत की थी तमिल नाडू से फिर पहुंचे हम लोग केरल राज्य में केरल राज इंगबार हमाई ट्रेन पहुंची आंदर पदेश उडि इसा वेस्ट बेंग और तोड़ी देर के लिए जहारखन भी गए थे और उसके बाद असम में एंट्री की और अब देखिए अपना सफर यू ही इंडिया को एक्स्टोर करते हुए हम लोग उन्हें 3600 किलो मेटर की दूरी को टाय कर लिया है और जर्नी जो हमारी बहुत ही कमाल की यहां तक रही है तो एक फैमिली वाली फीलिंग थी मज़ा तो काफी आया और यहां से जो पैंटरी की सरसेज बंद दो रही इसने में अनलाइन पूट और कर लिया लेकिन हाँ बाकी रूप में जो भी चीज मिलेंगे एक्स्टोर करते रहेंगे और आपको दिखाएंगे ज़रूर फिलाल यहां पर फ्लेटफोर नुमबर 3 से हमारी ट्रेन क्यारा बजे निकल रही अच्छा कासा हॉट यहां पर काफी दे तक ट्रेन रुकी है थोड़ी बहुत मैंटरनेंस भी हुए ट्रेन ही यहां पर और यहां बाजू में राजेन नगर डिबरुगर्ड कैपिटल एक्स्प्र कि अब पूछें कि अब यहां पर देख लो मसाला डोसा यह रहा और अलुक पराथे को जैसे रहें पर यह लग ठोड़े कचवड़ी जैसे रहें क्योंकि पराथे वाली फील तो नहीं है रिस से अच्छे खासे तले और आलू को प्राठेक साथ आलू की सबजी भी दी गई है और यहां पर सांबर चटी मेरा चलिए जल्दी से टेस्ट कर लेके हैं क्योंकि असाम की खुप्सूरा प्लबारे जो है वो लगातार चल रहे है सबसे पहले मसाल दोसे को मैं टेस्ट कर लूँ कि यह मुझे परसंदी काफी पसंदे वैसे दो तीन दिन से खा रहा हूं जागिन फिर भी पराठे वरा चीजों से जाद मुझे चीज़ पसंदे कि बहुत ही टेस्टी बनाया है सामबर टेस्ट कर लिया जाए आप लोगर इस ट्रेन में ट्रैन में भी ट्रावल कर रहो तो मसाल दोसे बिल्कु रिकमेंडेन है अब लगे हां तालव को पराठे करी लिया जाए तो यहां पर जो खाना पीन है अपना आयार सिटिसी का वो श्याज भाई ने टेस्ट कर लिया है पराठे काफी ओईली से हैं लेकिन स्वाध इनका काफी सही उन्होंने बताया हम भी टेस्ट कर लेते हैं कैसा है स्वाध मालुक सबजी बिली अच्छे बाती है कि अगर सबसा टेस्ट के लिए और कियाता है कि उसी सब समझे चीजे बहुत ही वर्त लगी अगर आप लोग ट्रावल कर रहा है तो मैं रिक्मेंट यह करूंगा कि आप लोग ऑनलाइन पोडर कर लो स्टेशन के पोड़ पर डिपंडने नहीं रह सकते हो कि आपको क्वालिटी नही मिलेगी तेरे पिलाल जल्दी सब फिनिश कर लेता हूं बहुत सारी सीजे अभी आपको दिखाना बाकी है स्रूट में अपनी ट्रें जागी रोड रेलवे स्टेशन पहुंची है और रहुपकर सवारी यहां पर उतरी है तब ऐसा लग रहा है कि स्रीपर के आदे पैसे यह यहीं पर उतर गया है जिनको मिघाले जाना होता है उनके लिए जागी रोल कभी अच्छा स्टेशन जाएगा यहां से लगभाग 40-50 km की दूरी पारी है मिघाले राजी का भी बॉर्डर भारत का बहुत ही फ्रमुक हिस्सा है मिघाले के अभी रेल्वे दुआरा वह तर्स और रेंगे पेंटिकार के कप तो खाये बिनेगी प्लेट्स हो गएरा सबसे अच्छा पात है कि आपको बंदगी वेरफ बहुत ही कम देखने को नहीं बहुत ही कुछूरा तमाता वारा ना मंदिर देखे सामने कितना कुछूरा लग रहा है कि यह भी आप लोग हमारी लोकेशन देख सकते हैं और देख लोग कितना दूर है बाजू में ही एकदम वाल्टीज जस निकले हैं जगी रोड और अभी यहां से लुम्डिंग होते हुए दीमापूर के रस्ते उपर डिब्रुगड की और बढ़ जाएंगे ट्रेन हमारी नियुतिन सुखिया होते हुए दिब्रुगड की हो जाएगी कापी कमाल का रूट है टेरेन देख लो कितना खुबसूरत लग रहा है मैप में तो सोचिए जर्नी में कितना मताएगा कितना मताएगा जाएगा रहा है बढ़ कितना खुबस्ट सोचिए टुबस्ट सुड़ जा है इसनाद बाइज एक गदर में उन्माने में होजई को राइस बॉल कहा जाता था वेसे आसम को तो राइस बॉल आप इंडिया पहले से कहा ही जाता रहा है मैं आप लोगों को बता दू कि यहां पे हमारा राइवन टाइम थाए 11.13 तोर हम लोग पहुचे है 1.30 पे अच्छा कासा डिले यहां पर यहां तक नजारे बहुत ही कुक्सुरा देखने को ले सेशन आप लोग बहुत ही छोटा सा है मौसम बहुत फुला सा है मज़ा आ रहा वह एंगेखने टा यहां पानी वाला यहां जो गद्या डिश्यारति भाला यहां जोटाने का इंड़र उलता को अगू हो जोटारी वहाला है मूचा को अच्छाा गे एक कीरेशिधा बनिया सका कÑने अचरी पहाला पनी केल आपे ज़री अपने केले लिया तो यह बदास ऐसे बड़ा साइज होता है इनका तो यह जो सामने लाइन है यह आ रही है भी अगर्टला और सिर्चर से और अमनों लंडिंग जंक्शन जो है वो पहुचने वाले मिली क्हारं जज़ग। function by कि यहो रही है वहां वहां कि ऱ्टब कि माया लंगब। कि एंग मिली कुचने मिली को.. आपे पनों टेपक्राओंब। 3,777 km के दूरी को होता है करके हम लोग पॉंचके हैं लंडिंग जंक्शन एक जमाने में में बहुत ही इंपॉर्टेंट और बहुत बड़ा हब हुआ करता है यहां से मतलब ऐसी आसी ट्रेने चलती थी ना कि मिट्रिगेज का यहां से गूट ट्रेने पेट्रोलियम टैंकर वाली ट्रेने साथ-साथ-स इक्सप्रेस जिनमें टूवेसी का इसी चेर कर गईं सभी तरह के कोचेज भी लगते दे दूप जो है काफी तीखिया और अपनी घ जबरुकर विवेक एक्सप्रेस फाइनली आकर के पहुंचे लंडिंग जैंशन हमारा यहां पर राइबल ताम था पलगभग दो भी सोचके हम लोगों को लंडिंग जैंशन पहुंचे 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 एनफर का सबसे बड़ा जंक्शन रिल्वे सेशन मैं इसे काउ लेकिन जो सबसे मोस्ट सीनिक स्क्षिन मोस्ट बीडिवल स्क्षिन जो एनफर का यानी नौर्ट फंटियर रेल्वेस का वो चुरू होता है लंडिं से गर आप सिल्चर अगर तला इस रूट में जाएंगे तो बहुत सारी देखने लाइक चीजे हैं बहुत मजा अगर नागा लैंड में बहुत सारी चीजे हैं आशूट में एक्सप्रेस वाया गौल बाड़ा जाबोलोई हाजुविसे प्रेटफों नंबर सारी और पड़ा किसुःबोई पिसोच प्रस्थान कोईबो भंडबाग एक दो तीन का तो साइड है वो कुछ ऐसा दिखते है हमारे तो प्रेटफों नंबर चार पयाई थी खैर और जाद देर हम लोग यहां रोके नहीं है तो बहुत ही जादा कड़ी और वच्छे कुछ दिन पहले आप लोगोंने हाफ लॉंग रेल्वे स्टेशन के बारे में सुना होगा कि भैंकर बारिश में पुरा स्टेशन में तो आपको लंडिंग से नीची की और जाने वाले ट्रेन लेने पड़ेगे अगर तला बैंगलोर केंट हमसे वर बहुत ही सुन्दा ट्रेन है उसमें गर आप ट्रावल करों तो सारा सीनिक स्रेक्शन आपको दिन में देखने को मिलेगा और भी बहुत सारी ट्रेने हैं बग कर दो दूर को हमसे में लेगा आपको पुमित surprising सेरो किसंट आपकोज़ बहुत सारी कि अब में कार मानum करती है ऑले जप दितले शितला पाभंडोर कि याल य़ि vapor रिया जाने भाला टाइओंता हुत है गयो दो कि मुम्ना कर ऑज करतें दो सारी गढ sonra दितलें दिएंगको आ छोगों ने बाएं से दिवारे बना रखे हैं घर भी बना रखे हैं वाक़ई में काफी टैलेंटेड हैं यह लोग देखें कितनी कुछ पुछ इस आप बना रखें बाप के घर दिवारे वगएरा अपने आपनी देखें बहुत कुप्र लगता है कि अपना अराविल टाइम था दीमापूर में और हम लोग यहां पे तीन चालिस पहुंच चुके हैं दंसारी नदी के किनारे बसा हुआ है दीमापूर और नागा लेंड का अपना पहला और आखरी एलवे स्टेशन विए क्योंकि इसके वापत हम लोग असम के और बढ़ जा दंसारी नदी के किनारे बसा हुआ है बहुत ही खुप्तूरत सा रेलवे स्टेशन मतला मेटर के जमाने की याद दिलाता है प्लेटफॉर्म की हाइट वगरा बहुत ही कम है खाने पिने की चीज़े आपको दोनों तरफ स्टेशन में मिल जाएंगी और सामने से कोई ट्रेन आपको इंटर सिरी आए शायद यह है तिन्सुकिया लुम्डिंग इंटर सिरी और भीड देखो भाई इसके लिए गजब के स्टेशन में लगे हुग हुग है और गर्मी का फिजादा और ऐसे में इतनी सारी भीड को जिलना वाकरी में काफी दिक्कत बड़ा सफर हो सकता ह अब धनशारी नवी के किनारे बसा हुआ है और कछारी ट्राइब यहीं से कहा जाता है कि कछारी ट्राइब की राजधानी हुआ करती थी अंग्रेज तो इसे ब्रिक सिटी भी कहते थे और इतना पुराना शहर है कि 13 इसवी से यह शहर आज भी है वालब यहां की भीड सा ब अंदाजा लगा सकते हो कि नागा लेंट लेक इतना इंपोर्टन रेलवे स्टेशन होगा यहां मारी ट्रेन अभी पांच मट से ज्यादा रूप चुकी है और मैंने एक चीज देखी यहां पर बांस का जो प्योग है यानि बैंबू का जो प्योग है बहुत जादा होता है घर वक्की दिवारे बगरा बनाने में फैंसिंग बनाने मारी इसी बहुत सरी चीज़ हो और इन फैक्ट यहां पे चटाई बगरा मैक जिसे आप कहते हो वह सभी चीज़ भी बहुत जादा देखने को मिल रहे हैं तो बहुत अच्छा लगा मतलब लोगों की क्रेटिवीड करें को यहां से डिपार्चर सिग्नल जो है वो मिल चुका है लो कितना वेट ख़र रहे हैं प्रेंगा यहां पर एसा तो होगा नहीं कि सब देखने आए यह उंगे यह पीड काफे तगड़ी लगी हुए। तो तो अभी डे फोर चल रहा है और यह कोकनट वगड़ा भी हमने ले लिया था और साथ में असम के स्पेशल बनाने मिल गए थे तो चलिए इसे टेस्ट कर लेते हैं कैसा है स्वाद क्यूंकि देखने में तुछ थोड़े यूनिक लग रहे और वैसे भी बाकी जो स्टेशन से प्रकटिंग वगड़ा उन्हें आने में टाइम है इसका जो स्वाद है कैला बनाने जैसे है तो बहुत जादा अंतर नहीं है लेगिन अगर आप तो उन्हें कैला बनाना नहीं खाय तो आपको शायद है कि थोड़ा यूनिक लगे बाकी कुसे में पहुंचेंगा भी फ्रकटिंग भी यहां पर एलिपेंट जोन के सिंब कि अगर कि अगर कि अगर कि तो यहां पर हमारे टेन आज के फ्रकटिंग जंक्शन जहां से जो रहट के लिए जो लाइन है वह अलग हो जाती है यहां पर तीन चालिस का मरा राइवल टाइम था पर यहां आते आते हैं यहां पांट बच चुका है यानि एक अंटे बीश मट का डीले यहां ते हो चुका है शेशन बहुत ही कुप्सूरत सा हरा भरा सा है तो शेशन तो काफी अच्छा लग रहा है वैसे आप लोग मेरे को बताई कि कभी है आप लोग यहां पर आया है यहां से बुजरे है तो बगी नौट-थीस मसससेट बहुत ही जल्दी हो रही है अभी तो बस पांच ही बजए और यहां पर देखे है संसेट जो है वो शुरु उचकि अ कि जूरहट कर रहा है अपलोग देख सकते हो कैसे वहां हमसे अलग हो रही है और हम लोग पढ़ रहे हैं मर्यानी के ओर और वह वापस से घूमके आती मर्यानी ही है लेकिन हां एक सर्विस लोग को आगे देने के लिए लाइन तो रहेल पे तुआरा चलाई है यहां लोगों के पास मने एक चीज देखी कि सब ने अपने खुद की पॉंड बना रखी है नहीं लेक हर घर के आगे आपको लेक मिल जाएगी अपने अपने पशु पाल रखे हो और बैंबू से बहुत सारी कुप्शूरत चीजे बना रखे हैं इंपाक घर की बाल्स भी बै आपका यहां एकटा रूप दोग्या है रागे हाज इंपास अेड़ भी बैब थोग्या है यहांका तखलने शुफट हुआले का यहाँ हुआले कम सुखबैू का ठभ कि मुट है हमाड़ हे बाल्स नहीं दोगडता पाला है हुआले का लूगको अटाओ सालने अगले से सही हम मर्याणी जंक्षन और यहां पर आप लोग देख रहो है चाए बथा इंडिया के लार्ज़ियर टी गारडन से नो वह मर्याणी में यहां पर आप देको सारे कितनी सारे दूर दूर तक चाय बगान आपको देखने बिलेंगे और ऐसे ही चाइबगण आपको जर्णी न देखने को मिले होंगे पुर्किटिंग से यहां तक इसलिए मर्यानी बहुत फेमस हुआ है कि अपना टाइम था यहांने का फाई थर्टी होच क्या मर्यानी जंक्छन ने पर गिबॉन वाइड लेफ सेंच्री बहुत ही फेमस हो यहां से काफी पास है पहले कुछ खाना हुरा कर लिया जाए और हां बहुत सर लोग नागा लें विजिट करने के लिए यहां भी उतर दे तो बताएगे ज़रूर अगर आप लोग यहां से हैं तो कुछ जानखारी अगर आपके बास इसके बारे में मर्यानी में खाना बिना हमें कलक करना पड़ेगा क्योंकि अब डिब्रुग रात में का पहुंचेगी पता नहीं तब तक वहां के होटल खुले रहे हैं नहीं त सबसे अच्छे लगी कि स्टेशन में साउथ इंडिन डिशेज बहुत ही अच्छे डंग से मिलें एकक्तम ताजा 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 तरीके से वही हमने भी पैक कर भाई खात में यहां पर देखिए आपको बेकरी आइटम से अगरा मिल जाएंगे आपको लड़ होगा तो समोस और इसी के साथ शाम भी हमारी यही पर हुई है तो देख लो आप लोग के सामने ही है यह जोरहट के ओर जा रही है और हम लोग बढ़ रहे हैं भी नीत इंसुक्या यानि जिब्रुगड वाली लाइन के ओर सभी चीजे हमने कलक की है मर्यानी जंक्शन से जहां पर यह वेज बिर्यानी है साथ ने मसार डोसा वैसे वड़े हमने अलग से खरी दे यह जिसमें कॉम्बो में नहीं थे 50 रुपीस के हमें पड़े है तो देखते हैं स्वात के सब बिर्यानी हां 80 रुपीस के बढ़ी है तो जल्दी से टेस्ट देख रहा है क्या वर्थ है अपने प्राइस के साब से तो संदीब भाई बताएंगे कैसी बिर्यानी आंकी क्योंकि काफी दर से हम लोगों ने कुछ इस टाइप की आइटम खाई नहीं है स्नैक्स में जी रहे हैं कैसी है को गया कैसमें बहुत ही तो वही बैटर होता जर्नी दोरा एक बेस्ट बात यह नहीं है कि वहां एकदम ताजा ताजा बनातों और भी लगी हुए थी मसाल दोसा साउच इन खाने के लिए इसलिए मैंने लिया आप साम भार में चीजे देखनें कैसा स्वाध कि एवन एकदम बहुत ही बढ़ी है स् इसके बाद देखते हैं अब लोग पहुँच चुके थे नियू तुन सुकिया जंक्शन और स्टेशन काफी साफ सुत्रा था और मतलब मैंने उमीर नहीं कि थी कि इतना साफ सुत्रा इतना बढ़िया बनाया गया होगा नया रेल्बेस टेशन और नहीं बहुत ही भैतरी है फिर हम बढ़ चले अपने आखरी स्टेशन के लिए यानि दिब्रुगार देल्बेस टेशन के लिए फैनली पहुँचने वाले हैं डिब्रुगड और इंडिया की लॉंगेस ट्रेंड में जर्नी खतम हो रही है इसका हैसास मुझे तब हो जब हम लोग अप से लेकर अब तक अलगला लोगों से मेले अलगला कateurs देखे लेंस्के बटयूम देखे वह वाकैम बहुत खुच छुड़ को में धटा लुट सीटेशन मेंINDरा मचे फीड़ ए खनि या झाहिघ्ट कर नमन नहीं कर रहा हमारे घर अधर को थेयों किशं को गहाल सब्स्वाइ कर रहे हैं सामान सेट कर रहा रहे हैं तो ठीक है भाई लोग आल दे बेस्ट आप लोग की जर्नी अभी भापिए कर गए जो ट्रेन का स्थाफ वह भूल मिल गया था सब कर रहे हैं अब उन्हें पुरा लग रहा है कि चार दिन से इनकी शकल देख रहे हैं वह भी छूट रहे कि बहुत सारी यादों को साथ लेकर के विवेक एक्स्प्रेस में अपनी जर्नी यहीं पेंड होती है 4154 कि दूरी को फाइनली हम लोगों ने तया कर लिया है और डिब्रुगड में आकर बहुत चुके हैं सोचा नहीं था मैंने कि इडली टुपसा हमारा इतना साथ देगा कन्या कुमारी से हमार साथ चलते चलते मैंने देखा कि 930 तक भी यह सबी चीज़ अवलेबल थी और यहां की चाय असम की चाय जिसे पुरा विश्व भी जानता है जो कन्या कुमारी में भी अवलेबल है यह हमारा भारत आठ राज्जियों को हम लोगों ने पार किया बहु स्टिन में बिताए और जो यादे है ना बहुत सारी लेकर के जा रहे है यह एक लाइफटाइम मोमेंट है और हर इनसान को ऐसी जर्नी इस पे निकलना चाहिए चाहे सोलो चाहे दोस्तों के साथ क्योंकि यह जर्नी ही है जो हमें बहुत कुछ सिखाती है पूरी जिंदगी हर का सबक दे कर जाती है ऐसी बहुत सारी चीजों को साथ लेकर के इस वीडियो को मैं यहीं एंड करना चाहूंगा वैसे लोकेशन आप लोग एक बार देख लो साइड स्क्रीन में प्ले कर देता हूं कितनी खुबसूरत है और इतना दूर हम लोग आचके हैं कन्या कुमार ऐसे ही मेरे साथ ओल इंडिया ट्रावल करते रहिए और इंजॉय करते रहिए एंड लिब दा मुमेंट विद मी